Myanmar border पे आखिर क्या हो रहा है? क्यों पाँच हजार लोग भागकर भारत में आए? तो वहीं दूसरी तरफ बड़ी संख्या में Myanmaar के सैनिक भी भारत आए हैं। जानेंगे यहाँ क्या कुछ चल रहा है। पहले ये कहानी China के साथ चल रही थी और अब ये भारत के साथ हो रही है। China ने क्या एक्शन लिया था और साथ में China ने केस क्यों ठोक दिया है और वांटेड की लिस्ट भेज दी है Myanmaar के सेना प्रमुख को। और जहां एक तरफ ये सारी कहानी हो रही है तो वहीं इस जगह पे रूस भी उतर आया है। जानेंगे Myanmaar में सबसे बड़ी चीज क्या चल रही है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। हुआ क्या था, इन सारी चीजों की शुरुआत हुई शान से। शान क्या है तो स्क्रीन पर एक जगह देखिए, ये जो जगह देख रहे हैं ये जगह है शान। और शान कहाँ से लगता हुआ है, ये China के बॉर्डर से लगता हुआ जगह है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़े पैमाने पर गतिविधियां चलती है और ये हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया है कि Myanmaar में China यहाँ शान इलाके में एक बहुत बड़ी गतिविधि को चलाता है और कहा जाता है कि शान का जो इलाका है ये शान का इलाका गैम्बलिंग के लिए मशहूर है। मतलब यहाँ पर कसीनो और जुए की सारी चीजें यहाँ होती हैं। यहाँ पर कहा तो ये भी जाता है कि बहुत सारे चीनी मूल के लोगों ने यहाँ का लोकल अपना सर्टिफिकेट बनवा लिया है, यहीं पर बस गए हैं, यहीं पर जमीनें वगैरह खरीदते हैं। तो कुल मिलाकर आज नहीं तो कल शान बन जाता China का पार्ट। लेकिन ये जो Myanmaar के संगठन है, जो रिबेल ग्रुप्स है, उनके और Myanmaar की जुंटा सरकार के बीच में जो चल रहा है झगड़ा, इसकी वजह से यहाँ पर तनातनी बढ़ गई है। और इस तनातनी बढ़ने के बाद स्थिति बहुत ज्यादा विकराल हो गई। विकराल होने के बाद लोग भागने लगे। भाग भाग कर बहुत सारे लोग China में भी घुसे, जिसके बाद China बॉर्डर पर ही उन्हें पकड़ा गया। वैसे आपको बता दें, China के बॉर्डर से इन्हें पकड़ने के बाद इन्हें वापस लौटाया गया और बड़ी संख्या में लोग वापस भी लौटे। लेकिन जो रिबेल ग्रुप है ना, उनके लिए सबसे बड़ा फायदे वाली बात ये हो गई कि शान में इन्हें मिल गई सफलता। और जैसे ही इन्हें शान में सफलता मिल गई तो ये लबरेज हो गए कि हाँ भैया, हम तो एक इलाके में जीत चुके हैं और यहाँ पर हमने संकट पैदा कर दिया है शान के लिए। बात भी सही है, Myanmaar की सैन्य सरकार के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है। Myanmaar की सरकार बॉर्डर के इन इलाकों को हासिल नहीं कर पा रही है और बॉर्डर के इन इलाकों पर धीरे-धीरे कंट्रोल खोती ही जा रही है। अब इसके बाद एंटी जनता लड़ाकुओं ने Myanmar के चीन स्टेट पर हमला करना शुरू कर दिया। अब इनका इरादा क्या है? इनका इरादा है कि भारत से लगते हुए बॉर्डर पर जो कई जगह इलाके हैं वहां पर हम कब्जा कर लें और वहां पर कंट्रोल स्थापित कर लें, यानी भारत और Myanmar के बॉर्डर पर कंट्रोल स्थापित करना ये इनका मकसद हो गया है। अब इसी चक्कर में बहुत सारे लोग जैसे जैसे हमला होने लगा वैसे बहुत सारे लोग भाग भाग कर तितर बितर होने लगे। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, जब से यहाँ पर सैन्य सरकार आई है, तख्ता पलट हुआ है, तब से भागने वाले लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है। करीब पाँच लाख लोग भाग चुके हैं और शान इलाके से अंठानवे हजार, बागो से एक लाख, कैन से एक लाख बीस हजार, कुछ इसी तरीके से लगातार लोग भागे जा रहे हैं। अब भारत के बॉर्डर के पास में यहाँ शुरू हो गया एयर स्ट्राइक वगैरह और झगड़े, जिसकी वजह से ये धीरे धीरे भागकर पाँच हजार लोग भारत के मिजोरम इलाके में घुस गए हैं। अब दूसरी एक बड़ी खबर बताई जा रही है जिसमें कहा जा रहा है कि 43 Myanmar के सेना के लोग भी बॉर्डर क्लेश में भागकर भारत की तरफ आ गए हैं। अब भारत इनके साथ किस तरीके का ट्रीटमेंट देता है और कैसे चीज़ों को हैंडल करता है, ये तो आने वाले समय में पता चलेगा। पर आपको बता दें, सबसे बड़ी बात क्या है कि China की सरकार ने न सिर्फ कड़ाई से इस चीज को हैंडल किया, बल्कि स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, China ने अरेस्ट वारंट जारी कर दिया है, Myanmar के सैन्य सरकार के ऊपर एक प्रेशर डाल दिया है। किस चीज को लेकर? जो शान इलाका है, शान इलाका में China का कहना है कि आप लोग जो गतिविधियां चलाते हो, एक गैम्बलिंग का पूरा सेट बना रखा है, तो ऐसे में हमें चार लोगों की इन्होंने लिस्ट दी है और कहा ये चारों लोग चाहिए, और न सिर्फ इतना बल्कि उनके माथे पर इनाम भी रख दिया है। उनके माथे पर एक लाख से पाँच लाख युआन का इनाम दिया गया है कि इनकी इंफॉर्मेशन अगर दिया जाएगा इन चारों के बारे में तो हम उन्हें ये सब कुछ देंगे। वैसे आपको बता दें, जो जनता सरकार है, सैन्य सरकार है, उसके ऊपर China प्रेशर बना रहा है। अब जहां एक तरफ China इस तरीके से हैंडल कर रहा है, तो वहीं देखना होगा भारत कैसे हैंडल करता है। पर आपको बता दें, Myanmar ना इस वक्त बहुत बड़ी जियोपॉलिटिक्स का केंद्र बन गया है। कैसे केंद्र बन गया है? तो पहली बार रूस यहाँ पर उतरा है। रूस और Myanmar ये कभी एक साथ कोई बायलैटरल युद्धाभ्यास नहीं करते थे, लेकिन देखा गया कि रूस और Myanmar इस बार उतरे हैं और इसे माना जा रहा है कि कुछ तो खिचड़ी पक रही है। पिछले दो तीन साल से Myanmar और रूस की नजदीकियां काफी ज्यादा बढ़ गई है। Myanmar में रूसी वायुसेना के कई ट्रांसपोर्ट विमान ट्रैक किए गए हैं। पश्चिमी देशों का दावा है कि रूस Myanmar की सैन्य सरकार को हथियार मुहैया करा रहा है, जिसका इस्तेमाल लोकतंत्र समर्थकों और आम लोगों के खिलाफ किया जा रहा है। हिंद महासागर की भू राजनीति में इस तरह के नौसैनिक अभ्यास को काफी अहम माना जा रहा है। इसका भारत पर भी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि हिंद महासागर में भारत सबसे बड़ी नौसैनिक शक्ति है। 2021 में सैन्य तख्ता पलट के बाद से Myanmar पर पश्चिमी देशों ने कई प्रतिबंध लगा के रखे हैं। Myanmar की सैन्य जुंटा को लोकतंत्र समर्थकों के साथ साथ जातीय सशस्त्र संगठनों के प्रतिरोध का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल ये युद्धाभ्यास तब चल रहा है जब Myanmar में सक्रिय सशस्त्र समूहों ने सैन्य जुंटा के खिलाफ अभियान शुरू कर दिया है। वे इसे रणनीतिक लाभ हासिल करने की उम्मीद कर रहे थे। Myanmar की तरह रूस पर भी यूक्रेन पर आक्रमण के कारण पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों का दबाव है। पश्चिम ने रूस को अलग थलग करने और आर्थिक, राजनीतिक और कूटनीतिक लागत थोपने के प्रयास। हालांकि मॉस्को को ग्लोबल साउथ में इच्छुक भागीदार मिल गए हैं और वो एशिया और अफ्रीका के कई देशों के साथ अपने संबंधों का विस्तार कर रहा है। रूस और Myanmar को देखेंगे तो इस समय दोनों एक ही तरीके का मुसीबतों का सामना कर रहे हैं और इसीलिए एक दूसरे के साथ एक जुड़ाव मिल रहा है। और कमाल की बात यह है कि दोनों देशों ने लगभग 30 साल के बाद सीधी उड़ानें फिर से शुरू की है। पिछले साल ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में रूस और Myanmar ने परमाणु सहयोग पर एक रोड मैप भी जारी किया था। रूस के साथ गहराते संबंधों में Myanmar को चीन पर अपनी भारी निर्भरता में कमी लाने में मदद मिलेगी। वैसे आपको बता दें, Myanmar रूस के साथ इसलिए भी जुड़ा रहना चाहता है ताकि वीटो पावर का इस्तेमाल कर सके। वहीं आपको बता दें, Myanmar में कहा जाता है कि रूस अपना एक सैन्य अड्डा बना सकता है, इसलिए रूस यहाँ पर Myanmar से दोस्ती कर रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।